हेलो स्टूडेंट्स, मैं ऋषभ पांडे स्वागत करता हूं आपका Viral Biology के एक छोटी सी फैमिली में। काफ़ी खूबसूरत फैमिली बन गई है अब, तो आप भी उस फैमिली से जुड़ सकते हैं। आपको करना क्या है, सिर्फ सब्सक्राइब करना है और नीचे टेलीग्राम का लिंक होगा, वहां जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो आइए आज बात करने वाले हैं यूपी पॉलिटेक्निक का। इस सेशन में UP POLYTECHNIC 2021 की काउंसलिंग की बात करेंगे, जो कि वन बाई थर्ड ही बची है। टू बाई थ्री पार्ट उसका कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब वन बाई थ्री पार्ट ही जो है वो बचा हुआ है। तो उसी में हम बात करेंगे कि क्या सावधानियां रखनी होगी सिक्स राउंड की काउंसलिंग में चॉइस फिलिंग करते हुए ओल्ड कैंडिडेट और न्यू कैंडिडेट को क्या-क्या सावधानी रखनी होगी, क्या उन्हें गवर्नमेंट कॉलेज अगर मिल जा, मिल जाता है तो क्या चीज़ें उन्हें रखना होगा अपने पास, कि किस तरीके से वो जागरूक रहें, सावधान रहें, अलर्ट रहें बिल्कुल एकदम, ठीक है। उसके बाद कैसे चॉइस फिलिंग करनी है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भी उनको रिस्क नहीं लेना है, ये चीज़ भी मैं अभी क्लियर करूंगा आपको। उसके बाद फिर से एक बार स्क्रीन पर आपको शेड्यूल को मैं रिमाइंड कराऊंगा, ठीक है। फिर से आपको एक बार शेड्यूल को रिमाइंड कराऊंगा, चूंकि आप भूल बहुत जल्दी जाते हैं। सारे शेड्यूल को एक बार तो आपको दिखा दूंगा, जिससे क्या होगा कि आप, वैसे तो आप अलर्ट हैं मेरे साथ जुड़कर, तो आप हमेशा अलर्ट ही रहते हैं, क्योंकि जब मैं अलर्ट हूं तो आप उससे ज़्यादा अलर्ट हैं, ठीक है। मैं समझता हूं कि आप लोग मुझसे ज़्यादा अलर्ट हैं क्योंकि एडमिशन आपको लेना है, ठीक। लेकिन मैं, मैं फिर भी अलर्ट रहने की पूरी कोशिश करता हूं, लेटेस्ट से लेटेस्ट अपडेट आपको देता हूं। हर अपडेट सबसे पहले इस चैनल पर मिलती है। और जब जैसे ही चॉइस फिलिंग स्टार्ट होगी, जैसे ही सब कुछ स्टार्ट होगा, फिर से आपको सारी अपडेट दी जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं, शॉर्ट्स के माध्यम से, लॉन्ग वीडियो के माध्यम से, हर तरीके से। तो आइए मैं वही चीज़ आपको स्लाइड पर दिखाऊंगा कि क्या चीज़ आपको सावधानी बरतनी होगी। सबसे पहले तो ये आ रही है चॉइस फिलिंग करते समय क्या सावधानी रखनी होगी, ठीक है। चॉइस फिलिंग में वही चीज़ मैं अभी क्लियर कर दूंगा। आइए स्लाइड पर आप देख लीजिए, फटाफट से देख लीजिए, छोटी सी वीडियो, बिल्कुल एकदम ध्यान से पूरी वीडियो देखना आपको। आइए
यहाँ पर आप सारी चीज़ें सिक्स राउंड से ही देखना होगा आपको कि किस तरीके से सिक्स राउंड से सारी चीज़ें होने वाली हैं, क्योंकि अब यहीं से आपको काम है और यहीं से अब बचा भी है सब कुछ, तो मैं पीछे वाला नहीं दिखा रहा हूँ, उससे क्या मतलब है, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन न्यू कैंडिडेट का हो गया है। अब जो ओल्ड कैंडिडेट हैं, जिन, जिनको अभी तक सीट अलॉट नहीं हुई है, उनका क्या होगा, उनकी आज ही से चॉइस फिलिंग स्टार्ट है, ठीक है। उनको, उनका रजिस्ट्रेशन आज से ही होगा, उनकी चॉइस फिलिंग आज से ही होगी, ठीक है। उनका सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट सात तारीख को आएगा, ये भी आप देख सकते हैं। मतलब सब कुछ बिल्कुल एकदम क्लियर होता जा रहा है आपको, ठीक है। मैं शेड्यूल रिमाइंड करवाने के लिए आया हूँ, जिससे शेड्यूल आप भूलें ना, बिल्कुल ना भूलें शेड्यूल को। और शेड्यूल आप नहीं भूलेंगे तो उसके बाद कोई प्रॉब्लम होने वाली भी नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए शेड्यूल को मैं आपको रिमाइंड करवा दे रहा हूँ। फिर बात आती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सीट जब आपको अलर्ट हो जाएगी, सब कुछ हो जाएगा। अब बात आती है क्या चीज़ आपको अलर्ट रहना है। अलर्ट रहने के लिए जो चीज़ मैं यहाँ आपको दिखाने के लिए लेकर आया हूँ, वो चीज़ आपको देखना होगा कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ only one choice, choice is available, मतलब सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन आपके पास बचा है। और गवर्नमेंट सीट भी मिल सकती है ओल्ड कैंडिडेट को, न्यू कैंडिडेट को तो नहीं मिल सकती, उनको सिर्फ एडेड और प्राइवेट सीट ही मिलेगी। लेकिन ओल्ड जो, जो हमारे ओल्ड कैंडिडेट हैं, जो पहले से काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किए हैं और जिन्होंने परीक्षा को दिया है, उनको गवर्नमेंट सीट भी मिल सकती है। तो उनके लिए जो अभी लिस्ट आने वाली है, लिस्ट अभी चॉइस फिलिंग के पहले आ जाएगी। उस लिस्ट को बहुत ध्यान से देखें और एनालाइज करने के बाद वही एक ऑप्शन भरना है जिससे ये हो कि आप बिल्कुल रिस्क ना लें और आपको छठे और सातवें राउंड में सीट भी मिल जाए। मैं आप सबको इसीलिए इसके लिए बेस्ट ऑफ लक भी बोलता हूँ कि आपको ज़रूर सीट मिले। काफ़ी मेहनत की होगी आपने, काफ़ी दूर दूर एग्जाम देने आप गए होंगे, तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो है फी डिपोजिशन होगा आठ से नौ तारीख तक। उसके बाद आठ से दस तारीख तक आपका क्या होगा कि जो कैंडिडेट अपीयर नहीं हुए वो फिर से अगर उनको सीट अलॉट नहीं होती है आपको छठे राउंड तक, अगर आपको सीट अलॉट नहीं होती यहाँ तक, तो आप फिर से सेवन्थ राउंड में भी आप पार्टिसिपेट करेंगे, वो आपका सात से आठ, सात से दस तारीख तक होगा, ठीक है। उसके बाद बात आती है कि उनकी बात आती है कि जो पेमेंट जिनको करना होगा, हर चीज़ जो मतलब जो नए हैं, जो नए कैंडिडेट हैं उनको जो है करना होगा, जो नए कैंडिडेट हैं जिन्होंने एग्जाम ही नहीं दिया वो सब लोग यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक। फिर बात आती है इनकी चॉइस फिलिंग की, तो इनकी इन सब की भी आप चॉइस फिलिंग देख सकते हैं। यहाँ पर चॉइस फिलिंग होगी, उसके बाद लॉकिंग होगी, हर चीज़ यहाँ पर सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आएगा बारह तारीख को। उसके बाद देख सकते हैं आप, अगर आपके पास ये शेड्यूल नहीं है तो आप फटाफट से मेरे नीचे दिए गए नंबर पर, व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और टेलीग्राम पर भी संपर्क कर सकते हैं। आप सबको शेड्यूल अवेलेबल करवा दिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, सबको बिल्कुल एकदम हर चीज़ आपकी क्लियर होनी चाहिए। कोई भी डाउट है, कोई भी प्रश्न है आप पूछिए, मुझको नहीं पता होगा तो मैं आपको सजेस्ट भी, सजेस्ट भी कर दूंगा जेई कप की ऑफिशियल साइट के हेल्पलाइन नंबर के लिए भी। लेकिन ज़्यादातर डाउट आप मुझसे पूछ लेंगे, चूँकि क्या है कि वहाँ पर कॉल नहीं रिसीव होती, कोई भी प्रॉब्लम हो रही, उसके लिए मैं हमेशा आप लोगों के साथ खड़ा हूँ। मैं नहीं चाहता कि किसी को सीट मिले और वो सिर्फ काउंसलिंग ना करवा पाए, उसके लिए उसकी सीट चली जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर आप नाइन्थ राउंड तक सारे शेड्यूल आप देख सकते हैं। और हाँ, आप चॉइस फिलिंग में तो बिल्कुल एकदम इतना सतर्क रहिए, इतना सतर्क रहिए कि आपसे सतर्क कोई हो ना, बिल्कुल एकदम अलर्ट रहिए। एक ही चॉइस फिल करनी, ओनली वन चॉइस अवेलेबल होंगी यहाँ पर, सेवन्थ राउंड में भी, एट्थ राउंड में, और सबको दोनों राउंड में चॉइस फिलिंग करनी है, एक ही चॉइस फिलिंग करनी है। इसीलिए आप लिस्ट को देखें कि कितनी सीट किस कॉलेज में अभी वैकेंट रह गई हैं, उन्हीं के हिसाब से, और अपने नज़दीकी कॉलेज को आप फिल करें, कॉलेज उठाएं और भैया अच्छे से बिल्कुल एकदम मौज करें। और भी कोई भी अपडेट हो, कोई भी चीज़ हो, मैं आपको यहाँ पर देता रहूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। शेड्यूल जहाँ उम्मीद करता हूँ कि मैं शेड्यूल को आपको रिमाइंड करने में सफल रहा हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you, bye bye, love you all, नमस्कार।